Hi and welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर टू को, the measurement and the structure of national economy. तो सबसे पहले हम National economy का मतलब समझते हैं कि ये होता क्या है, इसके अंदर क्या चीज़ें इंक्लूडेड हैं। तो अगर हम बात कर रहे हैं लेट सपोज एक नेशन की या फिर एक कंट्री की मान लो, तो अगर एक कंट्री की हम बात कर रहे हैं तो उसके अंदर National economy हम किसको बोलेंगे कि उसके अंदर जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ परफॉर्म की जा रही होंगी by different agents, different agents मतलब उस कंट्री के लोग जो उन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को परफॉर्म कर रहे होंगे, तो उन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को हम इंक्लूड करते हैं National economy के अंदर। जैसे कि हमारी प्रोडक्शन हो गई, डिस्ट्रीब्यूशन हो गई, ट्रेड हो गई, कंजम्पशन हो गई, तो ये सारी चीज़ें आती हैं हमारी National economy के अंदर। हम इस चैप्टर में बेसिकली देखेंगे कि हम अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को किस तरीके से मेजर कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं 2.1 the national income accounting. तो अगर हम बात करते हैं अकाउंटिंग की, तो अकाउंटिंग में हम बेसिकली क्या करते हैं, हिसाब किताब ही करते हैं। यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं National Income Accounting की, तो इसमें हम किस चीज़ का हिसाब किताब करेंगे, अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का। तो यहाँ पर हम जब अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को मेजर करते हैं और उसको बुक कीपिंग सिस्टम में लाइक लिखते हैं गवर्नमेंट की, तो वो सारी चीज़ें आती है हमारी National Accounting के अंदर। अब यहाँ पर हम जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को मेजर कर रहे हैं, अब वो तीन डिफरेंट टर्म्स में हम मेजर करेंगे, हमारी प्रोडक्शन में, इनकम में और एक्सपेंडिचर में। तो यहाँ पर जब हम एक कंट्री की बात कर रहे हैं, कंट्री की इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की बात कर रहे हैं, तो प्रोडक्शन में क्या चीज़ इंक्लूड होगी, जब हम उस कंट्री का देखेंगे कि टोटल कितना अमाउंट ऑफ आउटपुट प्रोड्यूस हुआ है उस कंट्री के अंदर, तो वो सारी चीज़ें आ जाएंगी हमारी Product Approach में, जो हम प्रोडक्शन मेजर कर रहे हैं। फिर अगर हम बात करें इनकम के टर्म्स में, तो जो प्रोडक्शन कर रहा है, जब वो उस प्रोडक्शन को बेचेगा, आउटपुट को बेचेगा और उससे जो इनकम रिसीव करेगा, जब हम उन सब चीज़ों को कैलकुलेट कर लेते हैं, मेजर कर लेते हैं, तो वो आ जाती है हमारी Income Approach में। एंड then at last अगर हम बात करें अपने एक्सपेंडिचर की, तो एक्सपेंडिचर में क्या कैलकुलेट करते हैं, अब हमने आउटपुट प्रोड्यूस भी कर दिया, उसको बेचकर इनकम भी रिसीव कर ली, बट जो उसको ख़रीद रहे हैं, जो उस पर अपने पैसे स्पेंड कर रहे हैं, जब हम उनके एक्सपेंडिचर्स को कैलकुलेट करते हैं तो वो आ जाता है हमारे Expenditure Approach में। तो हम इन्हीं तीन चीज़ों को देखेंगे अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को मेजर करने के लिए। हम अपनी प्रोडक्शन को मेजर करेंगे, इनकम को मेजर करेंगे और एक्सपेंडिचर को मेजर करेंगे National Income Accounting में। तो यहाँ पर अब हमारी जो ये तीनों अप्रोच है, हमारी Production Approach, हमारी Income Approach और हमारी Expenditure Approach, ये तीनों ही अप्रोच में एक जो सबसे अच्छा पॉइंट है वो क्या है कि जब हम इन तीनों अप्रोचेस को यूज़ कर कर मेजर करेंगे National Income Accounting, तो अगेन जो हमारा वैल्यू आएगा, रिजल्ट आएगा, जो हमारी मेजरमेंट होगी वो एग्जैक्टली सेम होगी। तो ऐसा क्यों होता है उसकी हम आगे बात करेंगे, और किस तरीके से सेम हो सकती है तो वो भी हम आगे एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम अपने एग्जाम्पल को। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम बुक का एग्जाम्पल। उससे हमने जो भी अभी तक थ्योरी देखी है थोड़ी बहुत वो अच्छे से क्लियर हो जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं हमारे बुक का एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल में हमें गिवन है कि लेट सपोज हमारी कंट्री के अंदर सिर्फ दो ही बिजनेसेस हैं। ओके, तो यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं अपने फर्स्ट बिजनेस की, तो हमारा जो फर्स्ट बिजनेस है वो क्या है, ऑरेंजेस में। तो यहाँ पर बेसिकली हम बोल रहे हैं कि ऑरेंज में बिजनेस है, मतलब कि यहाँ पर ऑरेंजेस ही प्रोड्यूस किए जा रहे हैं और उनको ही आगे बेचा जा रहा है। दूसरे बिजनेस की बात करें तो दूसरा बिजनेस है हमारी कंट्री के अंदर ऑरेंज जूस का। तो उसमें ऑरेंज जूस जो है वो बनाए जा रहे हैं और उनको बेचा जा रहा है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम अपने फर्स्ट बिजनेस से। तो अगर फर्स्ट बिजनेस जिसमें ऑरेंजेस को प्रोड्यूस किया जा रहा है और उन्हें आगे बेचा जा रहा है, तो क्वेश्चन ये आता है कि वो किसको बेच रहे हैं, मतलब कौन ऑरेंजेस को खरीद रहा है। तो एक तो हमारी डायरेक्टली जो आम जनता है, जो पब्लिक है, वो खरीद रही है ऑरेंजेस को अपने खुद के कंजम्पशन के लिए, खुद खाने के लिए। दूसरा हमारा कौन खरीद रहा है, वो हमारा दूसरा बिजनेस जो कंट्री के अंदर है, जो ऑरेंजेस का जूस बना रहा है, तो उसको भी तो ऑरेंज की नीड होगी। तो दूसरा जो जूस बनाता है बिजनेस वो खरीद रहा है ऑरेंजेस को। फिर अगर हम अपने सेकंड बिजनेस की बात करें जो यहाँ पर ऑरेंज जूस प्रोड्यूस हो रहा है, तो उनको कौन खरीद रहा है, उनको किसको बेच रहे हैं ऑरेंज जूस को, तो वहाँ पर डायरेक्टली हमारी जो पब्लिक है सिर्फ वही ऑरेंज जूस को खरीद रही है। तो यहाँ पर ये दो हमारे बिजनेस हो गए कंट्री के अंदर, और उन्हें कौन-कौन परचेस कर रहा है वो भी हमने देख लिया, लाइक ऑरेंजेस को कौन परचेस कर रहा है और ऑरेंज जूस को कौन परचेस कर रहा है। अब यहाँ पर हमारी दोनों ही बिजनेस की जो है ट्रांजैक्शन गिवन है कि उनका किस तरीके से रेवेन्यू होता है जनरेट, किस तरीके से उनके बिजनेसेस में खर्चे होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम अपने ऑरेंज से ही। ऑरेंज का बिजनेस की अगर बात करें तो फर्स्ट हमें दिया हुआ है कि हम जो वेजेस पे करते हैं अपने एम्प्लॉयज़ को, क्योंकि देखो अगर ऑरेंज में हम बिजनेस कर रहे हैं, ओके, तो यहाँ पे मैं अगर बिजनेस कर रही हूँ ऑरेंजेस का, तो ऐसा नहीं है कि सारी ही एक्टिविटीज़ मैं खुद ही करूँगी अपने बिजनेस में, प्रोड्यूस भी मैं कर रही हूँ, बेच भी मैं ही रही हूँ। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें मैं खुद तो मैनेज नहीं करूँगी, मैं लोगों को भी हायर करूँगी। तो यहाँ पर जिन लोगों को मैं हायर करूँगी उन्हें पे भी करूँगी काम करने के लिए। तो फर्स्ट जो उसका ट्रांजैक्शन हमें गिवन है वो क्या है कि जो वेजेस मैं पे कर रही हूँ अपने एम्प्लॉयज़ को। दूसरा गिवन है कि जो टैक्स पे कर रहा है वो गवर्नमेंट को। तीसरा हमारा रेवेन्यू गिवन है ऑरेंजेस को बेचकर। तो इसमें हमारा कंबाइनली दोनों का टोटल गिवन है। यहाँ पर यहाँ पर हम देख सकते हैं कि पब्लिक को जो हमने बेचा उससे हमने कितना रेवेन्यू जनरेट करा और हमने जो दूसरे बिजनेस को बेचा जो ऑरेंज जूस बना रहा है उससे हमें कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ। जब हमने दोनों को ऐड करा तो डायरेक्टली ऊपर थर्टी फाइव थाउजेंड हमें गिवन है। सिमिलरली हमारे अगर दूसरे बिजनेस की बात करें तो दूसरे बिजनेस में अगेन उसने अपने एम्प्लॉयज़ को वेजेस पे करे वो गिवन है, टैक्स जो पे करा वो गिवन है, रेवेन्यू जो उसने ऑरेंज जूस को बेच के कमाया वो गिवन है। थर्ड चीज़ जो इसमें एक अलग गिवन है वो क्या है, बेसिकली इसमें दिखाया हुआ है कि अब उसने ऑरेंजेस को भी तो परचेज़ किया था तो वो भी एक तरीके से इसके बिजनेस का एक्सपेंस हो गया। तो यहाँ पर जैसे यहाँ पर हम देख सकते हैं कि अगर ये ऑरेंज जूस में बिजनेस कर रहा है तो बनाएगा कैसे जूस जब वो ऑरेंज ही परचेज़ नहीं करेगा। तो उसने जो ऑरेंजेस परचेज़ करे थे फर्स्ट बिजनेस से, तो वो हमारा एक्सपेंडिचर गिवन है इसके बिजनेस का कि जो उसने ऑरेंजेस को परचेज़ किया था वो हमारा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। अब हम यहाँ पर बात करेंगे बेसिकली दोनों ही हमें बिजनेस का ट्रांजैक्शन गिवन है, किस तरीके से उनके खर्चे हो रहे हैं और किस तरीके से उन्हें रेवेन्यू हो रहा है। तो हम यहाँ पे बात करते हैं अब इसके प्रॉफिट की कि ये कितना प्रॉफिट जो है अर्न कर रहा है अपने बिजनेस से, दोनों ही बिजनेस कितना प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं। तो अगर हम प्रॉफिट की बात करते हैं, यहाँ पर अगर हम प्रॉफिट की बात करते हैं तो प्रॉफिट हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो बेसिकली प्रॉफिट को कैलकुलेट करने के लिए हम क्या देखते हैं सबसे पहले कि हमें कितना जो है रेवेन्यू रिसीव हुआ है, मतलब कि जो मैंने ऑरेंजेस का बिजनेस कर रही हूँ तो उसे बेचकर मुझे कितने पैसे मिले हैं। तो जो मेरा टोटल रेवेन्यू होता है उसको हम देखते हैं सबसे पहले कि मुझे चलो बेचकर बिजनेस में इतना रेवेन्यू मिला है, जितना भी रेवेन्यू मिला है अब मैं अपने एक्सपेंसेस को भी तो पे करूँगी जो मेरे बिजनेसेस में हुए हैं, तो उससे हम माइनस कर देते हैं अपने बिजनेस एक्सपेंसेस को। जब मैं अपने बिजनेस के एक्सपेंडिचर उसमें से माइनस कर दूँगी तो जो मेरा अमाउंट आएगा वो मेरा प्रॉफिट हो जाएगा। बट इसमें हमने टैक्स को अभी माइनस नहीं करा है, जस्ट बिजनेस एक्सपेंडिचर को माइनस करा है जिसमें से टैक्स इंक्लूडेड नहीं है। तो ये जो मेरा प्रॉफिट आएगा वो बिफोर टैक्स आएगा। एंड then at last अगर मैं इसमें से टैक्स भी माइनस कर दूंगी जो गवर्नमेंट को पे करते हैं तो मेरा आ जाएगा वो प्रॉफिट जो कि आफ्टर टैक्स होगा। तो यहाँ पर हम सेम दोनों बिजनेसेस का जो है प्रॉफिट को कैलकुलेट करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम अपने फर्स्ट बिजनेस से। अगर हम ऑरेंज का रेवेन्यू देखें कि ऑरेंजेस को बेचकर मुझे जो टोटल रेवेन्यू रिसीव हुआ है वो कितना हुआ है, तो पब्लिक को बेचकर टेन थाउजेंड हुआ था और दूसरे बिजनेस को बेचकर जिसने ऑरेंज जूस बना रहा है उस बिजनेस को बेचकर मुझे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट हुआ था। तो टोटल मुझे कितना रेवेन्यू रिसीव हुआ था, थर्टी फाइव थाउजेंड। तो ये हमारा रेवेन्यू हो गया यहाँ पे फर्स्ट बिजनेस का।
उसमें से हम क्या माइनस कर देंगे, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ आर मतलब रेवेन्यू। उसमें से हम क्या माइनस कर देंगे, बिजनेसेस के एक्सपेंडिचर को, मतलब जो हमारे बिजनेस में खर्चे हुए हैं। तो खर्चे क्या हुए हैं, टैक्स को तो अभी इंक्लूड नहीं करेंगे, बाकी क्या खर्चा हुआ है ये तो इंक्लूड हो गया है ना। उसके बाद हमारा क्या खर्चा हुआ है, टैक्स को अभी हम इंक्लूड नहीं कर रहे, तो जो हमारा इकलौता खर्चा है वो क्या है, जो मैंने वेजेस पे करे हैं अपने एम्प्लॉयज़ को, जो कि है फिफ्टीन थाउजेंड, तो इसको हम यहाँ से माइनस कर देंगे। तो ये आ गया हमारा प्रॉफिट बिफोर टैक्स। अब इसके बाद जब हम अपना टैक्स भी माइनस कर देंगे तो हमारा जो अमाउंट है वो आ जाएगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो यहाँ पर हम टैक्स कितना पे कर रहे हैं गवर्नमेंट को, तो हम सिंपली देख सकते हैं जो हमने इंक्लूड नहीं करा था वो था फाइव थाउजेंड, तो वो हम माइनस कर देंगे ट्वेंटी थाउजेंड से, और यहाँ पर हमारा जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो कितना हो जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड। तो ये आ गया हमारा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। सिमिलरली हम अपने दूसरे बिजनेस का भी कर देंगे। रेवेन्यू हमें कितना मिला अपने ऑरेंज जूस को बेचकर, तो वो डायरेक्टली हमें गिवन है फोर्टी थाउजेंड। उसके बाद इसमें से हम माइनस कर देंगे अपने बिजनेस के एक्सपेंडिचर्स को, जो भी हमें खर्चे हुए। तो यहाँ पर हमें कितने खर्चे हुए एज सच, तो हम यहाँ पर सिंपली देख सकते हैं कि पहला जो खर्चा हुआ, एक तो हम टैक्स जो है वो अभी इंक्लूड नहीं कर रहे, तो टैक्स को हटा दो अभी। उसके बाद हमने ये तो रेवेन्यू तो ले लिया, उसके बाद हमारी दो चीज़ें बची हैं। तो पहला अगर हम वेजेस की बात करें तो यस ये खर्चा ही था हमारा जो हमने एम्प्लॉयज़ को पे करा, तो वो हो गया एक टेन थाउजेंड। दूसरा कोई खर्चा है तो हम देख सकते हैं कि यस जो हमने ऑरेंजेस परचेज करे थे ऑरेंज जूस को बनाने के लिए, तो ये भी एक तरीके से बिजनेस का एक्सपेंडिचर ही हुआ, खर्चा ही हुआ, तो वो भी हम इंक्लूड करेंगे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो इस दोनों को हम यहाँ से माइनस कर देंगे। तो ये आ गया हमारा अगेन प्रॉफिट बिफोर टैक्स। इसमें से अब अगेन हम अपना टैक्स माइनस कर देंगे, तो टैक्स हमारे सेकंड बिजनेस ने कितना पे करा है गवर्नमेंट को, टू थाउजेंड जो हमने पहले इंक्लूड नहीं करा था, तो इसको हम डायरेक्टली यहाँ पे माइनस कर देंगे। तो हमारा जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है सेकंड बिजनेस का वो कितना हो जाएगा थ्री थाउजेंड। तो यहाँ पर ये दोनों ही हमारे प्रॉफिट आ गए before tax and after tax. तो ये था हमारी पूरी वर्किंग एग्जाम्पल की। अब इसमें जो ये हमने प्रॉफिट निकाला है बिफोर टैक्स और हमारा आफ्टर टैक्स, इसको हम आगे यूज़ करेंगे, बट वहाँ पर मैं कैलकुलेट नहीं करूँगी दोनों बिजनेस का। तो यहाँ पे मैंने इसकी वर्किंग शो कर दी। डायरेक्टली मैं आगे जब अप्रोचेज में यूज़ करूँगी प्रॉफिट को, तो डायरेक्टली यहीं से वो वैल्यूज़ जो है वो पुट होकर आएंगी। तो स्टार्ट करते हैं अब हम तीनों ही अप्रोचेस को। यहाँ पर हम वही कंसीडर करेंगे कि हमारे दो ही बिजनेस हैं हमारी कंट्री के अंदर, इकोनॉमी के अंदर, और हम जब बात करेंगे कि टोटल प्रोडक्शन कितनी हुई, टोटल इनकम कितनी हुई, टोटल एक्सपेंडिचर कितने हुए, जब हम तीनों ही अप्रोचेस को यूज़ कर कर अपने इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को मेजर करेंगे तो हमारी सारी ही जो measurement है, हमारा जो सारा रिजल्ट है वो सेम आएगा एग्जैक्टली। तो उसे हम आगे देखते हैं वन बाय वन।
The product approach. तो इसमें हम बेसिकली क्या कैलकुलेट करते हैं कि हमारी कंट्री के अंदर एक पर्टिकुलर टाइम के अंदर कितनी टोटल प्रोडक्शन हुई है, दैट मीन्स कि कितने हमारे आउटपुट जो हैं वो प्रोड्यूस किए गए हैं। तो इस इकोनॉमिक एक्टिविटी को हम किस तरीके से मेजर करते हैं, तो इसमें हमारे जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड किए गए हैं हम उनकी मार्केट वैल्यू को ऐड ऑन कर देते हैं। दूसरी इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब हम मार्केट वैल्यूज़ को उनकी ऐड ऑन कर रहे हैं, गुड्स एंड सर्विसेज की मार्केट वैल्यूज़ को ऐड ऑन कर रहे हैं, तो उसमें से हम एक्सक्लूड कर देते हैं इंटरमीडिएट स्टेज ऑफ प्रोडक्शन को, मतलब कि उसमें से हम डिडक्ट कर देते हैं, उनको इंक्लूड नहीं करते जो भी हमारी इंटरमीडिएट स्टेज की प्रोडक्शन होती है गुड्स एंड सर्विसेज की। इस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं वैल्यू एडेड कॉन्सेप्ट। तो ये हमने स्कूल लेवल में भी कॉन्सेप्ट पढ़ा था कि वैल्यू एडेड में हम क्या करते हैं कि जो हमारी वैल्यू ऑफ आउटपुट होता है उससे हम माइनस कर देते हैं वैल्यू ऑफ इनपुट को, तो जो हमारी वैल्यू ऐड हुई है एक्चुअल में उसको हम काउंट करते हैं। तो हम जितनी भी हमारे आउटपुट प्रोड्यूस हुए हैं सबकी वैल्यू एडेड को ही लेते हैं, हम उनकी इनपुट की वैल्यू को उसमें से हटा देते हैं, इंटरमीडिएट स्टेज की प्रोडक्शन को उसमें से हटा देते हैं और सिर्फ वैल्यू एडेड को ही सारे आउटपुट की को ऐड करते हैं, सम करते हैं और हमारी टोटल प्रोडक्शन जो है वो आ जाती है। तो हम इसकी वर्किंग को एक बार समझते हैं। तो हमारे वैल्यू एडेड कॉन्सेप्ट का जो फॉर्मूला है, वैल्यू एडेड निकलती कैसे है एक्चुअल में, तो उसका फॉर्मूला क्या है? ओके, तो हमारा जो वैल्यू एडेड का फॉर्मूला है वो क्या है कि हम वैल्यू ऑफ आउटपुट में से माइनस कर देते हैं हमारी वैल्यू ऑफ इनपुट, तो जो हमारी एक्चुअल में वैल्यू ऐड हुई है आउटपुट की या फिर हमारी प्रोडक्शन की, वो निकल कर आ जाती है। तो इसका क्या मतलब हुआ, अगर हम बात कर रहे हैं वैल्यू ऑफ आउटपुट की, तो इसका क्या मतलब हुआ, एक आउटपुट की क्या वैल्यू होगी। हम जब आउटपुट को प्रोड्यूस कर रहे हैं तो जिस मार्केट वैल्यू पर हम उसे मार्केट के अंदर सेल करेंगे, बेचेंगे, तो वो हमारे आउटपुट की वैल्यू होती है। तो इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि जो हमारे फाइनल गुड की वैल्यू होती है या फिर मार्केट प्राइस होता है। फाइनल गुड को जब हम मार्केट प्राइस पर सेल करते हैं तो वो हमारी वैल्यू ऑफ आउटपुट को शो करता है। सिमिलरली अगर हम बात करें let suppose value of input की, तो वैल्यू ऑफ इनपुट हमारा शो करता है, एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि हमारी इंटरमीडिएट गुड की वैल्यू। तो इंटरमीडिएट गुड क्या होता है बेसिकली कि जिस गुड को हम खरीदते इसलिए हैं ताकि हम उससे फर्दर प्रोडक्शन कर सके, कुछ और बना सके, कुछ और बना सके आगे बेचने के लिए। तो वो सारे गुड्स या फिर वो सारे इनपुट्स रॉ मटेरियल आते हैं हमारे वैल्यू ऑफ इनपुट के अंदर। तो हमारे वैल्यू ऑफ आउटपुट के अंदर आते हैं हमारे फाइनल गुड्स जिसको हम मार्केट प्राइस पर बेच रहे हैं, और वैल्यू ऑफ इनपुट के अंदर आते हैं हमारे इंटरमीडिएट गुड।
इंटरमीडिएट गुड वो गुड होता है जिसको हम खरीदते इसलिए हैं ताकि हम उससे फर्दर प्रोड्यूस कर सकें, फर्दर आउटपुट प्रोड्यूस कर सकें, उससे और कुछ बना सकें और उसे आगे दोबारे से रीसेल कर सकें। और यहाँ पर इंटरमीडिएट गुड को हम ऐसे भी बोल सकते हैं, लेट सपोज रॉ मटेरियल। ओके, तो यहाँ पर अब इस फॉर्मूले की बात हो गई। अब हम एक बार एग्जाम्पल को समझते हैं। लेट सपोज ट्वेल्थ की एग्जाम्पल को एक बार दोबारा से रिमाइंड करते हैं। तो यहाँ पर हम फर्स्ट जो लेकर चल रहे हैं बिजनेस, मान लो कि वो फार्मर का है और फार्मर क्या कर रहा है, वो वीट को प्रोड्यूस कर रहा है। तो हमारा जो ये वीट है फार्मर का, ये फाइनल गुड हो गया। इसमें हम लेकर चल रहे हैं कि जो फार्मर है वो कोई भी इनपुट यूज़ नहीं कर रहा, डायरेक्टली वीट को प्रोड्यूस कर रहा है खुद से। अब जब वीट को प्रोड्यूस करेगा तो आगे बेचेगा भी, तो जो फार्मर है वो वीट को आगे बेच रहा है मिलर को, और मिलर उस वीट से क्या बना रहा है, आटा बना रहा है। तो मिलर का जो फाइनल गुड है, आउटपुट है, वो क्या है, फ्लोर। अब इस फ्लोर को बनाने के लिए जो मिलर है वो क्या कर रहा है, पहले तो वो वीट खरीद रहा है फार्मर से और फिर उससे आटा बना रहा है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जब वो आटा प्रोड्यूस कर रहा है तो उसके अंदर वो इनपुट भी यूज़ कर रहा है, और इनपुट क्या है इस केस में, wheat. Wheat as an input जो है वो यूज़ कर रहा है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें लेट सपोज फाइनल गुड की वैल्यू की, तो यहाँ पर हमारा जो वीट है वो ऑलरेडी फाइनल गुड है और इसके अंदर कोई भी इनपुट यूज़ नहीं हो रहा है, ऐसा हम लेकर चल रहे हैं। तो यहाँ पर वीट की जो वैल्यू है, जिसको हम वैल्यू ऑफ आउटपुट को लेकर चलेंगे, वो क्या होगी, जिस मार्केट वैल्यू पर ये आगे मिलर को बेचता है। तो लेट सपोज कि जो ये वीट बेच रहा है इसे, तो वो हम लेकर चल रहे हैं कि वो है फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड में बेच रहा है। देन उसके बाद हम आगे लेकर चलते हैं कि जो मिलर है उसने आटा बनाया और उसने आगे वो बेच दिया बेकर को। कितने में बेचा, तो लेट सपोज हम ले लेते हैं उसकी मार्केट वैल्यू है सेवन हंड्रेड, यहाँ पर बेकर को बेच दिया। अब बेकर ने आटे को लिया और उससे ब्रेड प्रिपेयर करी। तो bread as an final good जो है हमारे बेकर ने बनाई, लेकिन अगर हम इसके अंदर इनपुट की बात करें तो इसका इनपुट हम बोल सकते हैं कि इसने आटा भी तो यूज़ करा है एज एन इनपुट, इसको बनाने के लिए, इसको प्रोड्यूस करने के लिए। और ऑब्वियसली अगर आटा यूज़ करा है तो इसके अंदर वीट भी ऑलरेडी इन्वॉल्व है, क्योंकि वीट से ही आटा बना है एंड देन आटा ब्रेड में यूज़ हुआ है। तो यहाँ पर हमारा इनपुट जो है वो फ्लोर यूज़ हो गया। अब अगर हम बात करें ब्रेड की, तो ब्रेड जब प्रिपेयर हुई तो वो भी आगे जो है बेच दी गई पब्लिक को। अब यहाँ पर उसकी जो फाइनल वैल्यू है, वैल्यू ऑफ आउटपुट है, वो अगेन क्या होगा, जिस मार्केट प्राइस पर, जिस मार्केट वैल्यू पर वो आगे बेची गई है। तो लेट सपोज कि वो है थाउजेंड। अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि लेट सपोज हमारी इकोनॉमी में ये तीन बिजनेस है, इस तरीके से जो है ख़रीदा बेचा जा रहा है। तो हमारी टोटल प्रोडक्शन जो है वो कितनी हुई है? तो यहाँ पर अगर हम टोटल प्रोडक्शन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम सबकी फाइनल वैल्यू को तो नहीं लेंगे, सारे वैल्यू ऑफ आउटपुट को तो नहीं लेंगे जो मार्केट प्राइस पर बेचे गए हैं। क्यों नहीं लेंगे? क्योंकि वो ऑलरेडी डबल काउंटिंग हो जाएगी। तो इस प्रॉब्लम को समझते हैं कि अगर हम डायरेक्टली वैल्यू ऑफ आउटपुट को ले लेते हैं, यहाँ पर डायरेक्टली वैल्यू ऑफ आउटपुट को ले लेते हैं, तो हमारी जो है डबल काउंटिंग की प्रॉब्लम आ जाती है। डबल काउंटिंग की प्रॉब्लम का क्या मतलब हुआ कि यहाँ पर एक से ज़्यादा बार एक आउटपुट जो है वो ऐड ऑन हो गया। तो इस चीज़ को बहुत ध्यान से समझेंगे। यहाँ पर जब मैंने वीट को यहाँ पर लिया तो यहाँ पे वीट की जो है ऑलरेडी वैल्यू ऐड हो गई है ना। लेकिन जब यहाँ पर मैंने आटे की वैल्यू को लिया जिसमें ये मार्केट वैल्यू पे आगे बेचा गया है, तो यहाँ पर ऑलरेडी 700 नहीं है उसकी, यहाँ पर उसकी मार्केट वैल्यू 700 है, बट ये सिर्फ फ्लोर की नहीं है, इसमें हमारी वीट की वैल्यू भी इन्वॉल्व है। कैसे इन्वॉल्व है? क्योंकि ऑब्वियसली इसमें wheat as an input use किया गया है, उसको यूज़ कर कर ही आटा बना है। तो यहाँ पर जो इसकी वैल्यू आई है ये 700, इसमें ऑलरेडी जो वीट की वैल्यू है वो ऐड है। मतलब कि जो एक्चुअल वैल्यू है फ्लोर की, जो एडेड वैल्यू है, जो एक्स्ट्रा वैल्यू है, जो वैल्यू एडेड है, वो 700 नहीं है, वो कितनी है हमारी 700 माइनस में हमारी 500। तो यहाँ पर मैं 500 को क्यों माइनस कर रही हूँ? क्योंकि जो मैंने इनपुट यहाँ पर लिया है वो ऑलरेडी जब उसकी प्रोडक्शन हुई थी, फाइनल गुड की प्रोडक्शन हुई थी और जब वो मार्केट में बेचा गया था तो मैंने उसे ऑलरेडी यहाँ पर काउंट कर लिया। तो मैं 700 में उसे काउंट नहीं करूँगी, मैं 700 यहाँ पे नहीं लूँगी, मैं 700 को हटाकर यहाँ पर क्या ले लूँगी, 200, जो कि इसका डिफरेंस होगा, जिसमें से मैंने वीट को as an value of input minus कर दिया, एक्सक्लूड कर दिया, डिडक्ट कर दिया। सिमिलरली अगर हम बात करें बेकर की, तो बेकर में मैं इसको डायरेक्टली नहीं ले सकती क्योंकि यहाँ पर इस वैल्यू में मेरे इनपुट्स की वैल्यू भी इन्वॉल्व है, चाहे वो फ्लोर की हो या फिर हम बोल सकते हैं वीट की हो। तो यहाँ पर हम इसको नहीं करेंगे इन्वॉल्व क्योंकि यहाँ पर अब मैंने ऑलरेडी वीट को भी ले लिया जब वो प्रोड्यूस हुआ था इनिशियली, तो मैं उसे बार बार तो इन्वॉल्व नहीं करूँगी। सेम एज कि जब मेरा आटा प्रिपेयर हुआ था तो उसकी मैंने जो 200 वैल्यू यहाँ पर ली है वो एक बार ले ली, अब मैं उसे दोबारा से नहीं लूँगी। तो यहाँ पर अब इसमें ये दोनों मेरे ऑलरेडी इनपुट इन्वॉल्व है, तो मैं इन दोनों को फिर से 1000 नहीं लूँगी यहाँ पे, बट क्या लूँगी, 1000 माइनस हमारी वीट की वैल्यू माइनस में हमारी फ्लोर की वैल्यू, या फिर हम इसको डायरेक्टली भी लिख सकते हैं, इस हमारी जो ये पहले वाली वैल्यू है इसको माइनस करके, कि हम इसको दोनों को ऐसे माइनस ना करके हम डायरेक्टली 700 से भी माइनस कर सकते हैं, सेम बात है। तो यहाँ पर हम दोनों इनपुट को दिखा दें या फिर हम अपने आटे को दिखा दें जिसमें वीट ऑलरेडी इन्वॉल्व है, उसकी वैल्यू ऑलरेडी इन्वॉल्व है। तो यहाँ पर, यहाँ पे 1000 आएगा। तो यहाँ पर 1000 माइनस जब हम 700 करेंगे तो यहाँ पे जो हमारी एक्चुअली वैल्यू ऐड हुई है ब्रेड को बनाते टाइम, तो वो क्या हो जाएगी यहाँ पर 300। तो हम 300 एज एन वैल्यू एडेड लेंगे हमारी, अ, ब्रेड को बनाने की। तो अगर मैं इसको एक बार फिर से समराइज़ करूँ तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर वैल्यू एडेड की, तो वैल्यू एडेड में हमारी जो एक्स्ट्रा वैल्यू ऐड हुई है हम सिर्फ उसी को लेकर चलते हैं और उसमें से हम अपनी इनपुट की वैल्यू को माइनस कर देते हैं, क्योंकि ऑलरेडी जब उसकी प्रोडक्शन हुई थी तब हमने उसे ले लिया था। जैसे यहाँ पर मैंने पहले वीट को ले लिया और उसमें कोई भी इनपुट यूज़ नहीं हुआ तो मैंने ऐसे माइनस ज़ीरो कर दिया जस्ट दिखाने के लिए। तो यहाँ पर मेरी वैल्यू एडेड आ गई वीट की। फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ आटे की, तो यहाँ पर हम इसको प्लस कर देंगे टोटल प्रोडक्शन की अगर हम सम करें सबकी वैल्यू एडेड का, तो यहाँ पर अगर हम आटे की बात कर रहे हैं तो उसमें से मैं 700 लूँगी, लेकिन उसमें से मैं वीट को माइनस कर दूँगी, क्योंकि वीट जब प्रोड्यूस हुआ था और मार्केट में बेचा गया था तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पर ऊपर ले लिया है, 500 ऑलरेडी ले लिया है, तो मैं उसकी वैल्यू को फिर से ऐड नहीं करूँगी। जो एक्चुअली में वैल्यू ऐड हुई है वो सिर्फ 200 है जो कि फ्लोर की है। तो यहाँ पर 700 माइनस 500 आ गया। सिमिलरली हम अपनी ब्रेड के साथ भी यही करेंगे, 1000 माइनस में 700, तो मेरी जो एक्चुअली में, अ, वैल्यू एडेड का समय है वो क्या हो जाएगा यहाँ पर 500 प्लस हमारा 200 फ्लोर का और हमारी ब्रेड का 300। तो मेरी जो एक्चुअली में वैल्यू ऐड हुई है पूरी मार्केट की जो प्रोडक्शन है वो कितनी हो जाएगी यहाँ पर 1000। नाउ अब हम इसके एक्चुअल एग्जाम्पल को देखते हैं जो कि हम पढ़ने वाले हैं हमारे बुक का एग्जाम्पल। उसमें हमारी प्रोडक्शन कितनी हुई है, तो उसमें वही सेम कॉन्सेप्ट यूज़ होगा कि हम अपनी वैल्यू ऑफ आउटपुट से, मतलब कि जो हमने मार्केट वैल्यू पर बेचा है उसमें से हम माइनस कर देंगे हमारी वैल्यू ऑफ इनपुट को, तो हमारी वैल्यू एडेड आ जाएगी। और हमें इसी का सम जो है करना है कि हमारे जितने भी प्रोड्यूसर्स हैं उनकी जो वैल्यू एडेड हुई है एक्चुअल में, हम उसका सम करते हैं तो हमारी जो Product Approach है वो शो करती है कि हमारी कितनी प्रोडक्शन हुई है। तो हम उसे आगे देखते हैं।
ओके, Example को स्टार्ट करने से पहले हम एक छोटी सी बात करते हैं। अगर हम बात कर रहे हैं तीनों ही अप्रोचेस को कैलकुलेट करने की, मतलब कि अगर हम इकोनॉमिक एक्टिविटी को मेजर कर रहे हैं कि टोटल प्रोडक्शन कितनी हो गई कंट्री के अंदर या टोटल इनकम कितनी हो गई, टोटल एक्सपेंडिचर कितने हो गए हैं, तो जब हम उन्हें मेजर कर रहे हैं तो हम एक कॉमन यूनिट से ही सबको मेजर कर रहे हैं और वो कॉमन यूनिट क्या है, करेंसी हम बोल सकते हैं। जैसे बुक में बताया हुआ है कि जैसे ये हमारा एग्जाम्पल जो हमें गिवन है, ये हमारा like suppose in terms of dollar given है, तो इन टर्म्स ऑफ डॉलर की अगर हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम तीनों ही प्रोडक्शन को, इनकम को, एक्सपेंडिचर को डॉलर के टर्म्स में बता रहे हैं कि इतने डॉलर हमारी जो है प्रोडक्शन हुई, इतने डॉलर ये हुआ, इतने डॉलर वो हुआ। तो यहाँ पर हमारी जो तीनों ही अप्रोचेज़ हैं वो एक कॉमन यूनिट से ही मेजर की जाती हैं। अगर इंडिया की बात करें तो सारी चीज़ें रुपीज़ में जो है मेजर की जाती हैं और यहाँ पर एग्जाम्पल में डॉलर में जो है मेजर की जा रही है। तो स्टार्ट करते हैं हम अपनी the product approach को। तो यहाँ पर हमारी जो प्रोडक्ट अप्रोच है उसमें हम क्या कैलकुलेट करते हैं कि टोटल हमारी प्रोडक्शन कितनी हुई। प्रोडक्शन को हम कैसे देखेंगे कि हम सिंपली देख सकते हैं, जैसे हमने पीछे बात करी कि प्रोडक्शन को हम कैसे कैलकुलेट करते हैं वैल्यू एडेड से, और उसमें हम क्या देखते हैं, हमारे फाइनल गुड की, एक सेकेंड, हमारे फाइनल गुड की मार्केट वैल्यू को जिसमें हम उसे बेच रहे हैं और उसमें से हम क्या माइनस कर देते हैं, हमारी इनपुट जो उसमें यूज़ किए गए। तो यहाँ पर अगर हम बात करें लेट सपोज ऑरेंजेस की, तो ऑरेंजेस के बिजनेस में हमारी जो फाइनल वैल्यू है गुड्स की वो क्या है, जिसमें हम उसे मार्केट के अंदर बेच रहे हैं, मार्केट प्राइस पर बेच रहे हैं। तो यहाँ पर मार्केट प्राइस पर जो हमने टोटल अपनी प्रोडक्शन बेची है, जो टोटल आउटपुट हमने यहाँ पर मार्केट के अंदर सेल किए है, वो कितने हैं, थर्टी फाइव थाउजेंड। तो यहाँ पर हम इसे डायरेक्टली लिख देते हैं थर्टी फाइव थाउजेंड। अब इसमें हमने कोई इनपुट तो यूज़ नहीं करा ऑरेंजेस को प्रोड्यूस करने के लिए, तो यहाँ पर हमारी इनपुट की कोई वैल्यू नहीं है, तो ये सिंपली थर्टी फाइव थाउजेंड है। फिर अगर हम जूस वाले बिजनेस की बात करें तो उसमें हमारा जो हमने मार्केट वैल्यू में अपना आउटपुट बेचा है वो फाइनल गुड की वैल्यू को शो करेगा और वो कितना है, फोर्टी थाउजेंड। तो यहाँ पर हम उसे लिख देते हैं फोर्टी थाउजेंड। और अगर हम बात करें इनपुट्स की, जो हमने उसमें इनपुट यूज़ किए हैं तो वो कितने हैं, उसको हम यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर हमारी इनपुट की वैल्यू क्या है, तो हमने ऑरेंजेस को ख़रीदा भी है, ऑरेंजेस को ख़रीद के ऑरेंज जूस बनाया, तो यहाँ पे हमारी इनपुट की वैल्यू क्या है, जो ऑरेंजेस मैंने परचेज करे अगेन उसकी मार्केट वैल्यू, तो वो कितनी है, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो यहाँ पर हम उसे ले लेते हैं। अब यहाँ पर हम बात करें अगेन कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हम इसमें से डिडक्ट क्यों कर रहे हैं, इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमने उसे ऑलरेडी इन्वॉल्व कर लिया है। ऑलरेडी इन्वॉल्व कहाँ करा, क्योंकि इस थर्टी फाइव थाउजेंड में हमारा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड भी तो इन्वॉल्व है। थर्टी फाइव थाउजेंड में कहाँ पे इन्वॉल्व है, 35,000 कैसे आया? हमने जो पब्लिक को बेचा प्लस हमने जो जूस वाले बिजनेस को बेचा, तो यहाँ पे 25 हमारा 35 में ऑलरेडी इन्वॉल्व है, तो हम उसे दोबारे से इन्वॉल्व नहीं कर सकते, इसलिए हम उसे माइनस कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने 25 माइनस कर दिया, तो हमारी जो टोटल प्रोडक्शन हो गई वो कितनी हो गई, तो हम कर देंगे 35,000 प्लस हमारा इन दोनों को माइनस करके क्या आ जाएगा 15,000, तो वो हम यहाँ पे ऐड ऑन कर देंगे, तो वो हमारा कितना हो जाएगा 50,000। तो हमारी Product Approach से जो वैल्यू आई है इकोनॉमिक एक्टिविटी की, हमारी टोटल प्रोडक्शन की, कि टोटल आउटपुट कितने प्रोड्यूस हुए, वो है हमारा 50,000। अब हम अपनी दूसरी अप्रोच को देखते हैं। Now the income approach. तो इसमें बेसिकली हम अपनी कंट्री के अंदर जितनी भी इनकम रिसीव हुई है लोगों को, उसको ऐड ऑन करते हैं। तो अगर हम एग्जांपल की बात कर रहे हैं तो इसमें लोग हैं ही कितने, एक है गवर्नमेंट, एक है एम्प्लॉय और एक थे हम खुद जो बिजनेस चला रहे थे। तो इसमें जो फर्म का ओनर है, जो प्रॉफिट रिसीव करेगा उसको ऐड ऑन कर देंगे, वो उसकी इनकम हो जाएगी। अगर हम वर्कर्स की बात करें, एम्प्लॉयज़ की बात करें, तो जो वेजेस उन्होंने अर्न करे हैं वो उनकी एज एन इनकम हो गई, तो उसको हम ऐड ऑन कर देंगे। प्लस अगर हम बात करें गवर्नमेंट की, तो जो गवर्नमेंट को tax as an income receive हो रही है, एज एन रेवेन्यू जो उनका मिल रहा है उन्हें, तो उसे भी हम ऐड ऑन कर देंगे। तो यहाँ पर हम दो सिचुएशन को लेकर चलेंगे। लाइक इनकम अप्रोच में अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो हम इसे दो तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं, जिसमें हम क्या करें कि हम प्रॉफिट यहाँ पर जो लेकर चल रहे हैं फर्म्स का, जो हम उनकी इनकम को कैलकुलेट कर रहे हैं, जो हम इनकम को ऐड करेंगे, तो हो सकता है कि हम प्रॉफिट ले लें बिफोर टैक्स का या फिर आफ्टर टैक्स का, क्योंकि हमारा प्रॉफिट बिफोर टैक्स भी आ सकता है और आफ्टर भी आ सकता है, लेकिन उससे फ़र्क नहीं पड़ता। दोनों को ही जब हम मेजर करेंगे तो हमारी एट द एंड जो रिजल्ट आएगा, जो वैल्यू आएगी, जो measurement आएगी, वो एग्जैक्टली सेम होगी। तो हम दोनों को ही एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम बिफोर एंड आफ्टर टैक्स वाली सिचुएशन को ले लेते हैं। बिफोर टैक्स मतलब जब हमने कोई भी टैक्स गवर्नमेंट को पे नहीं करा तब हम अपनी टोटल इनकम को देखेंगे, और जब हमने गवर्नमेंट को इनकम पे करी, टैक्स पे करा, तो तब हम अपनी आफ्टर सिचुएशन को देखेंगे कि हमारी टोटल इनकम कितनी हुई है कंट्री के अंदर। यहाँ पर जो हमारे बिफोर एंड आफ्टर टैक्स जो प्रॉफिट हमने अर्न करे हैं, दोनों फॉर्म्स ने अर्न करे हैं, उसकी वैल्यूज़ हमने यहाँ पर मेंशन कर दिया जो कि हमने पीछे कैलकुलेट करी थी। तो स्टार्ट करते हैं बिफोर सिचुएशन, जिसमें जो फर्म्स हैं वो गवर्नमेंट को कोई भी टैक्स नहीं पे कर रही हैं, जो भी उनको प्रॉफिट हो रहा है वो सिंपली अपने पास रख रही हैं, उसमें से कोई भी टैक्स पे नहीं कर रही है। तो स्टार्ट करते हैं कि बिफोर टैक्स जो हमारी फर्म ओनर है ऑरेंजेस के, तो उन्होंने कितना प्रॉफिट अर्न करा, तो हम नीचे ऑलरेडी देख सकते हैं जो मैंने मेंशन किया हुआ है ट्वेंटी थाउजेंड। सिमिलरली अगर ऑरेंज जूस की बात करें तो उस बिजनेस ने कितना करा अर्न, तो वो था हमारा फाइव थाउजेंड। ये दोनों ही वैल्यूज़ हमने पीछे कैलकुलेट करी थी और मैंने यहाँ पर भी मेंशन करी हुई है। उसके बाद गवर्नमेंट को तो कुछ भी पे नहीं करे, तो मतलब गवर्नमेंट के पास अभी कोई भी एज एन इनकम टैक्स तो जा नहीं रहा है। फिर अगर हम बात करें बाकी लोगों की, तो हम यहाँ पे बात करते हैं एम्प्लॉयज़ की। तो पहले हम बात कर लेते हैं एम्प्लॉयज़ जो ऑरेंज बिजनेस में है, तो उनको एज एन इनकम कितना हम वेजेस दे रहे थे टोटल सबको मिलाकर, वो था फिफ्टीन थाउजेंड। तो ये उन सबकी इनकम को हमने ले लिया यहाँ पर। फिर अगर हम दूसरे बिजनेस की एम्प्लॉयज़ जो जूस कंपनी में काम कर रहे थे, जूस बिजनेस में थे, उनको टोटल वेजेस कितने जा रहे थे सबको टेन थाउजेंड, तो उसे हम यहाँ पे ले लेते हैं उनकी इनकम को। तो यहाँ पर हमारी जो टोटल इनकम हो गई पूरी कंट्री की, क्योंकि उसमें हमारे दो ही बिजनेस हैं, तो वो कितनी हो जाएगी, जब हम इन सबको ऐड ऑन कर देंगे तो हमारी वैल्यू हो जाएगी फिफ्टी थाउजेंड। यहाँ पर हम सिंपली देख भी सकते हैं, ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और ये भी हो जाएगा हमारा ट्वेंटी फाइव, तो हमारा फिफ्टी थाउजेंड आ जाएगा। अगर हम बात करें आफ्टर टैक्स, तो आफ्टर टैक्स में हम बात करते हैं अगेन प्रॉफिट की। तो अब हम टैक्स दे दिया हमने गवर्नमेंट को, तो उसके बाद हमारा जो प्रॉफिट है वो ऑब्वियसली कम हो जाएगा। तो हमारे ऑरेंज बिजनेस का जो प्रॉफिट है वो ट्वेंटी से फिफ्टीन हो गया था, फिफ्टीन थाउजेंड। फिर जूस की बात करें तो जूस वाले बिजनेस का कितना हो गया, थ्री थाउजेंड। उसके बाद अब हम यहाँ पर गवर्नमेंट को भी लेकर चलेंगे, क्योंकि इसमें क्या कर रहे हैं हम, गवर्नमेंट को जो हम टैक्स पे कर रहे हैं वो गवर्नमेंट को एज एन इनकम रिसीव हो रही है। जो गवर्नमेंट है ऑरेंज के बिजनेसेस से वो कितना टैक्स रिसीव कर रही है, तो वो हम अगेन टेबल से देख सकते हैं यहाँ पर फाइव थाउजेंड, तो उसे हम यहाँ पे लिख लेते हैं। फिर अगर हम बात करें जूस वाले बिजनेस की, तो उससे गवर्नमेंट कितना टैक्स रिसीव कर रही है एज एन इनकम, तो वो है टू थाउजेंड, तो उसे भी हम यहाँ पे ले लेते हैं। फिर अगेन हम अपने एम्प्लॉयज़ को ले लेते हैं, तो एम्प्लॉयज़ के जो वेजेस हैं वो तो सेम ही रहेंगे, तो एम्प्लॉयज़ की जो इनकम है उसको हम एज इट इज़ ले लेते हैं दोनों बिजनेसेस की। तो यहाँ पर आ जाएगी हमारी अगेन फिफ्टीन थाउजेंड और यहाँ पर अगेन आ जाएगी हमारी टेन थाउजेंड। नाउ अब यहाँ पर अगर हम इन सबको ऐड ऑन करें तो अगेन हमारी जो वैल्यू है वो कितनी आ जाएगी, फिफ्टी थाउजेंड टोटल इनकम जो हमारी पूरी कंट्री ने अर्न करी है। यहाँ पर हमारा जो दोनों वैल्यूज़ हैं वो सेम क्यों आ रही है, तो सिंपल सा लॉजिक है, जब हमने कोई टैक्स पे नहीं करा तो जो सारी इनकम थी वो इसमें थी, लेकिन जब हमने टैक्स पे करा तो यहाँ से जो हमने अमाउंट डिडक्ट करा वो हमने यहाँ पर आकर ऐड ऑन कर दिया तो सेम ही बात है। जैसे कि यहाँ पर अगर हम बात करें कि बिफोर टैक्स, तो बिफोर टैक्स जो ऑरेंज बिजनेस था वो ट्वेंटी थाउजेंड कमा रहा था, तो यहाँ पर जब उसने टैक्स पे करा तो हमने इसमें से माइनस कर दिया, बट यहाँ पर ऐड ऑन कर दिया। लेकिन अगर हम इनको टोटल में ऐड ऑन करें तो वो अगेन ट्वेंटी थाउजेंड ही होगा। तो एज सच कोई डिफरेंस तो बना ही नहीं। लेकिन हम सिंपली देख सकते हैं कि बिफोर एंड आफ्टर टैक्स हमारी जो वर्किंग है वो किस तरीके से होती है। अच्छा, यहाँ पर अगर हम बात करें एक और चीज़ की, तो हम क्या देख रहे हैं कि हमारी जो ये वैल्यूज़ हैं जो हमने Income Approach से कैलकुलेट करी है इकोनॉमिक एक्टिविटी, तो वो हमारी एज इट इज़ सेम आई है जब हमने यहाँ पर कैलकुलेट करी थी Product Approach में। अब अगर हम बात करें अपनी लास्ट अप्रोच की, तो उसमें भी हमारी सेम ही वैल्यू देखने को मिलेगी, तो उसे हम एक बार देखते हैं। The expenditure approach, तो इस अप्रोच में हम बेसिकली क्या देखते हैं कि हमारी कंट्री के अंदर टोटल एक्सपेंडिचर कितने हुए हैं। तो अगर हम बात कर रहे हैं एक्सपेंडिचर की, तो हम बात करते हैं इन टर्म्स ऑफ आउटपुट। जो आउटपुट को लोगों ने खरीदा है फॉर देयर ओन कंजम्पशन, उन सारे खर्चों को हम ऐड ऑन करते हैं। तो यहाँ पर जो हम, अ, स्पेंडिंग, अ, देख सकते हैं, ऑब्वियसली जिन लोगों ने ख़रीदा है उनकी स्पेंडिंग को जब हम देख लेंगे तो सेम उनका खर्चा ही होगा। तो यहाँ पर जो अमाउंट स्पेंड करा है अल्टीमेट यूज़र्स ने आउटपुट पर, उन सबको हम ऐड ऑन करते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं अल्टीमेट यूज़र्स की, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अल्टीमेट यूज़र्स यहाँ पे क्या शो कर रहा है कि उन लोगों की हम स्पेंडिंग को कैलकुलेट करेंगे, ऐड ऑन करेंगे, जिन्होंने इसलिए ख़रीदा है ताकि वो उसको परचेज कर कर खुद यूज़ कर सके, खुद कंज्यूम कर सके, खुद खा सके, पी सके। तो यहाँ पर हम अल्टीमेट यूज़र्स में किसकी बात कर रहे हैं, उन लोगों की, उन जनरल पब्लिक की जिसने अपनी खुद की कंजम्पशन के लिए ख़रीदा है और उस पर अमाउंट स्पेंड करा है, ना कि उन लोगों के लिए जिन्होंने ख़रीदा इसलिए है ताकि वो फर्दर प्रोडक्शन कर सके। जैसे कि वीट ख़रीदा है आगे कुछ और बनाने के लिए, तो उसको हम ऐड ऑन नहीं करेंगे। बट किसी जनरल पब्लिक ने अपने घर में यूज़ करने के लिए, रोटी बनाने के लिए, खुद के खाने के लिए वीट को परचेज़ कराएँ तो उसको ऐड ऑन करेंगे। तो यहाँ पर हमें गिवन भी है कि अगर हाउस होल्ड ऑरेंजेस को ख़रीदता है तो वो अल्टीमेट यूज़र हुआ, लेकिन अगर हमारा जो जूस वाला बिजनेस है अगर वो ऑरेंजेस को ख़रीद रहा है तो उसको हम ऐड ऑन नहीं करेंगे, क्योंकि वो तो फर्दर प्रोडक्शन के लिए जो है परचेज़ कर रहा है, अपने खुद के कंजम्पशन के लिए जो है परचेज़ नहीं कर रहा। तो यहाँ पर अगेन हम मार्केट वैल्यूज़ को ही लेकर चलेंगे। अगर हम एक्सपेंडिचर की बात कर रहे हैं तो हमारी ऑरेंजेस को जो जनरल पब्लिक खरीद रही है उसका क्या अमाउंट है, उनकी कितनी स्पेंडिंग है, तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर जो पब्लिक ऑरेंजेस को परचेज़ कर रही थी उसका जो अमाउंट थी, उनकी स्पेंडिंग थी, वो थी टेन थाउजेंड।
सिमिलरली अगर हम बात करें ऑरेंज जूस को कौन खरीद रहा था, तो उनको भी डायरेक्टली पब्लिक ही खरीद रही थी और उसका अमाउंट स्पेंड कितना था, फोर्टी थाउजेंड, तो उसको हम यहाँ पर ले लेंगे। एंड अगेन हम देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारी वैल्यू आई है वो अगेन फिफ्टी थाउजेंड ही है। नाउ अब क्वेश्चन ये आता है कि हमारी तीनों ही अप्रोचेस से जब हमने कैलकुलेट करा तो ये तीनों ही अप्रोचेस एग्जैक्टली इक्वल क्यों है? क्या मतलब है इसका? अगर हम सिंपली देखें तो क्या एक कंट्री के अंदर जितनी प्रोडक्शन होती है उतने ही एक्सपेंडिचर होते हैं और उतनी ही इनकम होती है? ये वाला क्वेश्चन आता है क्योंकि हमारी Product Approach, हमारी Expenditure Approach और हमारी Income Approach जो है वो एग्जैक्टली सेम कैलकुलेट हो रही है। That means कि हमारी कंट्री के अंदर एक्सपेंडिचर और प्रोडक्शन और हमारी income as it is same है, ये वाला क्वेश्चन आता है। और ऐसा क्यों है कि ये बार बार जो है इक्वल आ रही है, तो इसका आंसर हम देखते हैं। तो इसका काफ़ी सिंपल सा ही आंसर है। अगर हम बात करते हैं लेट सपोज प्रोडक्ट की, Product Approach की, तो उसमें हम बेसिकली क्या कर रहे थे कि हम देख रहे थे किस तरीके से कैलकुलेट कर रहे थे कि जो हम मार्केट में अपने आउटपुट को बेच रहे हैं, सेल कर रहे हैं, वो हम उनकी मार्केट वैल्यूज़ को लेकर चलते हैं और इनपुट को बार बार कैलकुलेट नहीं करते, तो उसे हम स्टार्टिंग में ही कैलकुलेट करते हैं और बाकी माइनस कर देते हैं। तो यहाँ पर जितने में हम उन्हें मार्केट वैल्यूज़ पर बेच रहे हैं तो ऑब्वियसली हमारे जो कंज्यूमर्स हैं, जो पब्लिक हैं, वो उतने में ही तो परचेज करेगी। तो यहाँ पर जो उनकी स्पेंडिंग होती है, जो उनके एक्सपेंडिचर होते हैं, Expenditure Approach में जो उनके एक्सपेंडिचर होते हैं जिनको वो परचेज करते हैं, वो अगेन मार्केट वैल्यू पर करते हैं। तो यहाँ पर जो आउटपुट हम प्रोडक्शन में प्रोड्यूस कर रहे हैं, यहाँ पर जो प्रोडक्शन में हम आउटपुट प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको हम बेच भी रहे हैं मार्केट में मार्केट वैल्यू पर, और जो हमारी जनरल पब्लिक है वो ख़रीद भी रही है अगेन मार्केट वैल्यू पर। तो हमारी जो प्रोडक्ट और Expenditure Approach है वो एग्जैक्टली जो है सेम आती है। सिमिलरली अगर हम बात करें यहाँ पर कि जो लोग ये ख़रीद रहे हैं, ये जो अपनी इनकम को स्पेंड कर रहे हैं, खरीद रहे हैं तो पैसों से ही खरीदेंगे, तो यहाँ पर जो ये इनकम को स्पेंड कर रहे हैं वो कितनी इनकम स्पेंड करेंगे, मार्केट वैल्यू को ही पे करेंगे। तो जो मार्केट वैल्यू को ही पे करेंगे वो, तो हमारी Income Approach में जब हम इनकम को रिसीव करेंगे तो वो कौन सी इनकम को रिसीव करेंगे, अगेन मार्केट वैल्यूज़ को ही रिसीव करेंगे। तो यहाँ पर जो स्पेंडिंग होती है, जो खर्चे वो कर रहे हैं, और जो हमारी Income Approach में जो हमारी फर्म्स हैं और जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं या गवर्नमेंट है जो वो रिसीव करते हैं टोटल रेवेन्यू में से, फिर जब हम प्रॉफिट को कैलकुलेट करते हैं और बाकियों को भी इनकम देते हैं तो वो भी अगेन वापस से हमारी इक्वल आती है। तो हमारी इनकम और हमारे एक्सपेंडिचर भी इक्वल हो गए। तो हम सिंपली देख सकते हैं कि हमारी जो तीनों ही अप्रोचेज़ हैं वो एग्जैक्टली इक्वल क्यों है, क्योंकि जितने में हम उसे बेचते हैं उतने में ही लोग ख़रीदते हैं, और यहाँ पर जितने में लोग ख़रीदते हैं उतना ही लोग स्पेंड करते हैं और वो एज एन इनकम जाता है हमारे बाकी लोगों के पास, जो जैसे हमारी फर्म्स हो गई, गवर्नमेंट हो गई और हमारे एम्प्लॉयज़ हो गए, जब वो अपनी इनकम को स्पेंड करते हैं, लाइक जो उनको रिसीव हुआ है उससे हम वो बाकी पेमेंट्स करते हैं, जो उन्हें रेवेन्यू मिलता है उनसे वो अपना टैक्स पे करते हैं और बाकी लोगों को भी जैसे एम्प्लॉयज़ को भी वेजेस देते हैं और बाकी चीज़ों को भी पे करते हैं। तो यहाँ पर जो उन्हें इनकम मिलती है, जो उन्हें रेवेन्यू मिलता है, तो वो कैसा होता है, अगेन मार्केट वैल्यू पर। तो यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जब सारी ही चीज़ें मार्केट वैल्यूज़ पर हो रही हैं तो इसलिए हमारी जो चीज़ें हैं वो एग्जैक्टली इक्वल आती है। यहाँ पर जितना हम सेल कर रहे हैं उतना ही जो लोग हैं वो परचेज़ कर रहे हैं और मार्केट वैल्यू पर कर रहे हैं, मार्केट प्राइस पर कर रहे हैं, इसलिए हमारी प्रोडक्शन भी उतनी इक्वल है जितने एक्सपेंडिचर हो रहे हैं। सिमिलरली जितने एक्सपेंडिचर हो रहे हैं उतना स्पेंड हो रहा है और जितना स्पेंड हो रहा है उतनी ही इनकम रिसीव हो रही है, तो अगेन हमारा एक्सपेंडिचर जो है वो इनकम के भी इक्वल है, इसलिए हमारी जो तीनों ही अप्रोचेज़ है वो सेम वैल्यू को, सेम रिजल्ट को जो है रिसीव करती है। तो ये था हमारा कंप्लीट 2.1। 2.2 हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आई होप कि आज की वीडियो में आपको सब कुछ अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेशन में अपना डाउट कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं हम अब अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।